NewsClick के दर्शकों को आज हम अपनी खास पेशकश में मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसी मेहमान से जिसने इतिहास बनाया है। जी हाँ, सच मायने में इतिहास। इनका नाम है प्रिया रमानी। हो सकता है कि आपने सुना हो प्रिया का नाम। प्रिया ने 2018 में एक ऐतिहासिक मूवमेंट शुरू किया, ऐतिहासिक आंदोलन। इन्होंने Me Too मूवमेंट की भारत में शुरुआत की। इन्होंने सबसे पहले खुलकर सामने आके बताया कि किस तरह से उनके साथ एमजे अकबर नामक शख्स ने, जो उनके संपादक थे, उनका यौन शोषण किया था। और जिस समय यह आरोप उन्होंने लगाया, उस समय एमजे अकबर मोदी सरकार के शक्तिशाली मंत्री थे। तब से लेकर अभी तक वह कानून की लड़ाई लड़ती रहीं। उनके साथ बहुत ही मजबूत नारीवादी वकील रेबेका जॉन शामिल हुई। उस पूरी टीम का नेतृत्व कानूनी लड़ाई में रेबेका जॉन और उनकी टीम ने किया और अंततः उन्हें जीत हासिल हुई। दिल्ली हाई कोर्ट ने अपने ऐतिहासिक फैसले में बताया कि किसी भी महिला के साथ कभी भी यौन शोषण हुआ हो, वह उसके बारे में किसी भी रूप में अपना गुस्सा, अपना दुख, न्याय के लिए गुहार किसी भी समय लगा सकती है। कोई समय सीमा नहीं बांधी जाती।
सबसे पहले मेरी तरफ से और NewsClick की पूरी टीम की तरफ से जिस तरह से बहादुरी के साथ आपने लड़ाई लड़ी और एक ऐसे शख्स को आईना दिखाया जो इतना ताकत में था और मेरे ख्याल से मोदी सरकार के इकलौते मंत्री जिन्हें इस्तीफा देना पड़ा और कानून की लड़ाई में आपने जीत हासिल की। एक जो बिल्कुल दूसरे ढंग का विमर्श था Me Too, जिसके बारे में भारत में जिस समय शुरू हुआ था उस समय लोग हंसते थे, लोगों को लगता था कि ये वेस्टर्न चीज है, भारत में कैसे बात हो सकती है। लेकिन तमाम महिलाओं के सामने आपने जो एक उदाहरण पेश किया, इसके लिए निश्चित तौर पे आप बधाई का पात्र हैं। आपका NewsClick में बहुत बहुत स्वागत है Priya ji. First of all, अगर आप थोड़ा सा ये बताएं कि कहाँ से आपको ये साहस मिला और कैसे आपने सोचा, क्योंकि आप बहुत निर्भीक ढंग से, बहुत बोल्ड ढंग से लिखती रही, आ, हमारे ही बिरादरी की हैं आप, आ, तो ये जो पूरा का पूरा साहस आना, ये साहस कैसे आया?
Thank you. साहस कैसे आया? मेरी गर्लफ्रेंड से बहुत साहस मिला। दिल्ली में मेरी टू स्पेशल गर्लफ्रेंड्स हैं, शम्मी बवेजा और नमिता भंडारे। हमेशा जब मैं बैंगलोर से दिल्ली आती थी और एक्चुअली uh, दो साल और चार महीने में काफ़ी बार आना पड़ा दिल्ली। कभी कभार कोर्ट uh, लॉयर स्ट्राइक होता था तो फिर कहते थे आज नहीं होगा हियरिंग, आप वापस जाओ, नेक्स्ट वीक आओ। तो um, दोनों ने अपना अपना अपने घर और अपने दिल खोले। There was always a bed for me and rajma chawal ready for me and a place to uh, to cry and get angry and feel frustrated, and and they were always there for me. Then um, मेरे हस्बैंड थे समर, जो uh, मेरे टेन ईयर ओल्ड को हमेशा संभालते थे जब मैं जाती थी court. And he was also like a primary parent. It's not कि मदर का रिस्पॉन्सिबिलिटी था, हम दोनों मिलके पेरेंटिंग करते हैं। तो uh, उसके वजह से उसने मेरा काफ़ी बर्डन झेला। मेरे एक्सटेंडेड फैमिली में काफ़ी कंजर्वेटिव हैं लोग, लेकिन एक भी आंटी या अंकल या किसी ने भी किसी ने भी मुझे कुछ नहीं बोला। um, हमेशा कहते थे excellent, fight the good fight, you know, proud of you, ऐसे कहते थे। और ऑफ कोर्स मेरी लॉयर जो मेरे लिए प्रो बोनो फाइट कर रही थी, मैंने उसको फ़ोन किया और कहा, मैं उनको जानती नहीं थी, मैंने उन, उसको फ़ोन किया और कहा Rebecca, this has happened to me, can you help me? And उसने इमीडिएटली कहा यस। एंड उसके बाद तो उसकी नॉट जस्ट रिबेका पर उसकी टीम ने मिलके सारे like full heart and soul से मेरी मेरा केस लड़ा। इनफैक्ट रिबेका मुझे हमेशा कहती थी कि my team is not interested in any other cases, they only want to fight your case. They feel so strongly about it.
hmm. Hmm. कितना समय लगा आपको इस कानूनी लड़ाई को यहाँ तक पहुँचने में?
तो सो अक्टूबर 2018 में केस फाइल हुआ, सो दो साल चार महीने, about 50 plus court hearings दिल्ली में, मैं बैंगलोर में रहती हूँ,
जी। और
काफी टाइम लगा। <laughs>
और मेरे ख्याल से बहुत स्टैंड अलोन केस भी है, जिस तरह से ये पूरा का पूरा केस सामने आया और फिर आपके समर्थन में जिस तरह से लोगों ने टेस्टमनीज दी, तो उससे एक चीज जो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आ, मैं भी पत्रकारिता में 96-97 से हूँ और पत्रकारिता में जिस तरह का शोषण है, जिस तरह से एक कवरअप्स में जो पीपल इन द पावर चलते हैं, तकरीबन माना जाता है कि इनको हम क्वेश्चन नहीं कर सकते या ये ही रूल है, ऐसा ही होता है, आपको आगे बढ़ना है, यही यही शुरू से ट्रेनिंग के समय से जब शुरू होता है तकरीबन यही। तो ये जो चीज आपके केस से सामने आई और जिस तरह से टेस्टमनीज सामने आई, क्या आपने कभी सोचा था कि इस तरह से टेस्टमनीज सामने आएँगी और परत दर परत चीजें खुलेंगी?
नहीं, मैं मैंने नहीं सोचा था, but Me Too Me Too movement का मैजिक ही कुछ अलग था, you know भाषा। हमने आ, पहले तो आ, एक साल पहले यूएस में देखा था, इसीलिए मैंने वो आर्टिकल लिखा था वोग मैगजीन में, जिसमें जिसने मैंने शेयर किया ट्विटर पे एक साल बाद जब MeToo मूवमेंट स्टार्ट हुआ, और मैंने देखा कि सारे यंगर विमेन you know अपने अपने स्टोरीज शेयर कर रही थी, और मैं सोच रही थी कि एक डेकेड दो डेकेड मेरे फर्स्ट नौकरी के बाद कुछ चेंज नहीं हुआ है, सब सेम ही है, you know अभी भी विमेन यही फेस करती है वर्क प्लेस पे, वर्क प्लेस में। तो um, उनका एंगर uh, मेरे टाइमलाइन पे आ रहा था और मुझे I felt responsible कि मुझे भी कुछ बोलना चाहिए, you know और किसी ने मेरे टाइमलाइन में कहा कि when will the flood gates about Mister Akbar open. तो मैंने अपना अकबर स्टोरी तो ऑलरेडी लिखा था in the beginning of that Vogue article one year ago, तो मैंने वो article share किया without mentioning.
But without mention, but mentioning.
तो मैंने वो आर्टिकल शेयर किया और मैंने कहा कि I began this piece with MJ Akbar story. और मैंने ओवर the years बहुत सारी कहानियां सुनी थी एमजे अकबर के बारे में, औरतों ने मुझे बताई थी, एक्स कलीग्स ने, अदर जर्नलिस्ट्स,
हम्म।
और बट uh, फिर तो आपने देखा क्या हुआ।
उस समय जिस समय MeToo मूवमेंट चला था, तब से लेकर आज तक कुछ इम्पोर्टेंट जो ब्रेक थ्रूज आपको लगते हैं जो आप हमसे शेयर करना चाहें, क्योंकि बाकी तो बहुत सी चीजें उस समय हमने कवर की, सामने जो चीजें आ रही थी परत दर परत, आपको क्या लगता है कि अभी जो महिलाएं काम कर रही हैं और खास तौर से पत्रकारिता में जो काम कर रही हैं, उनके लिए आप अब जब ये वर्डिक्ट आ गया है कैसे देखती हैं उनकी सुरक्षा के बारे में, क्या कुछ चेंज होगा? How you see now for the Indian women media person?
So I, I feel like after me, after the Me Too movement, you know, the 2013 law तो already था, but फिर Me Too के बाद इतना सारा avalanche था women's voices का media में भी कि uh, many companies began taking this issue seriously. They had workshops, they uh, set up internal processes, committees. Um, Ghazala, I was chatting with Ghazala, and she was saying that in some offices, uh, you know, they, they removed uh, cabins, uh, like wooden cabins, and they made them glass cabins.
Hmm.
So I think no, um, uh, uh, no employer can afford to uh, ignore what has happened in these past two years, and people are getting a little more serious about safety in the workplace and harassment in the workplace.
hmm या एक और अहम चीज जो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो पूरा का पूरा पीरियड रहा, मतलब दो साल चार पांच महीने किसी भी केस के मुकाम तक पहुंचने के लिए बहुत कम है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें, और बीच में जिस तरह के इंडिकेशंस आ रहे थे कि केस उधर जाएगा, दोबारा हियरिंग होगी, दोबारा ये होगा, तो this whole legal process, how you feel, क्या इसमें कुछ चेंजेस आपको लगते हैं होने चाहिए? uh, क्योंकि बहुत से लोगों का, और ख़ास तौर से क्योंकि मैं उत्तर भारत की बेल्ट से आती हूँ और हिंदी के जो पत्रकार हैं, महिला पत्रकार हैं, जिस समय Me Too मूवमेंट चल रहा था उस समय भी मुझे बड़ी हैरानी थी कि इसमें वर्नाकुलर लैंग्वेजेस की महिलाएं बहुत कम आई बाहर, उन्होंने अपने Experiences बहुत ज़्यादा नहीं शेयर किए, और जब हम उनसे बात कर रहे थे तो उनका कहना था कि हमारे पास वो कुशन नहीं है, हम बोलेंगे तो हम कैसे सोसाइटी में रहेंगे, कैसे ये रहेंगे, कैसे, तो ये चीज कैसे आप देखती हैं आज?
Correct. Mm. No, that's true, uh, Bhasha. I am uh, <clears throat> definitely more uh, privileged than uh, many, many Indian women, and uh, I'm the first to acknowledge that. Uh, but <clears throat> um, I think हर जीत से थोड़ा बदलाव आता है, and uh, you know, right now I just I want to just focus on this uh, happy feeling, even though I understand that it, my verdict is just a, like it's a beacon of light in the middle of all this darkness. But I hope that that little light is giving some people some inspiration and some more josh to fight.
hmm
Women have to get together and agitate and uh, demand uh, <clears throat> better working conditions. And uh, we, we have to be able to um, uh, look at, uh, recognize that we are privileged and that, you know, there are many, many, many women who don't have access to many uh, marginalized communities who don't have access to the kind of uh, le- legal in- infrastructure that we have and redressal mechanisms that we have.
हम्म। तमाम चीजों के बावजूद जो आपका केस है और जो जीत है, आ, ये एक बहुत बड़ा मैसेज, क्योंकि मुझे लगता है कि आपको खुद भी अंदर फील हो रहा होगा, आप खुद महसूस कर रही होंगी, और तमाम लोग जो इस दौरान आपके साथ रहे उनको भी लग रहा होगा कि बहुत इम्पॉसिबल सी लड़ाई है जो आपने जीती।
Hmm.
क्या आपको भी ऐसा लड़ते समय लग रहा था? How how was your predictions about this case?
I was hoping for the best and I was prepared for the worst. The only thing I knew throughout these two years is I am not backing off. I am not going to settle. I am not giving up.
मतलब आप आप पीछे, आप आप हिम्मत नहीं हारेंगे, आप पीछे नहीं जाएंगे, ये तय था।
नहीं, मुझे बहुत टेंशन था। मुझे this case sometimes was just hanging over my head like a black cloud. But I never for one moment even thought that I'm going to give up or, you know, not take this. और उस दिन जब uh, मैं कोर्ट में गई थी वर्डिक्ट के लिए, बहुत सारी फीमेल पुलिस ऑफिसर्स थी पहली बार, दो साल में मैंने पहली बार देखा है, like literally ten twelve female officers, police officers थी और मैंने सोचा ओ ओ प्रिया आज तो तुम अरेस्ट होने वाले हो।
अच्छा, उससे पहले नहीं रहती थी?
But नहीं।
तो कभी ये डर लगा कि केस आपके ऊपर दूसरे ढंग से भारी हो सकता है, क्योंकि एमजे अकबर, उनका क्लाउड, मैंने जब आउटलुक में आ, मैंने बहुत साल काम किया, बहुत सी चीजें बगल ही में उनका ऑफिस उस समय था ग्रीन पार्क में, आ, उस समय का भी मैंने बहुत सुना था। <clears throat> तो कभी आपको ऐसा लगा कि फंस गए, निकलना मुश्किल होगा, डिफेमेशन वाला केस इतना पावरफुल, इतने बड़े बड़े लॉयर्स, पता नहीं क्या क्या चीजें आ रही थी सामने?
It is terrifying to face a man, uh, such a powerful man who's part of the ruling elite. But uh, <clears throat> I think uh, मुझे uh, there was um, मेरे सामने तो किसी ने कुछ नहीं कहा, मुझे कभी किसी से कोई फ़ोन कॉल नहीं आए, कोई धमकी नहीं मिली। एक चीज़ मैंने देखा कि कुछ कुछ न्यूज़पेपर्स थे और टीवी चैनल थे जो मेरा केस नहीं कवर करते थे या वन कॉलम में पेज 18 पे रखते थे जहां किसी को दिखे नहीं, बस।
लेकिन ऐसा कोई जी
एक्चुअली द बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट तो मीडिया से ही हुई मुझे। पॉलिटिकल लीडर्स ने किसी कभी कभी किसी ने कुछ नहीं कहा मुझे।
आपको लगा था
बट मैंने देखा कि
सपोर्ट कहाँ कहाँ से मिला आपको?
इतनी सारी औरतों से सपोर्ट मिला और वो कितनी बार मेरे कोर्ट रूम में आए और मेरे साथ खड़े रहे। Too much support, too much support, और and across political lines people supported me, you know, when the case broke and even after the verdict.
Media ने बहुत चुप्पी रखी, मीडिया ने उस तरह से कवर, क्या लगता है कि, कि किसका दबाव रहा होगा मीडिया पर? How you see media now, at least now you can speak about it.
मुझे मुझे तो लगता है मीडिया अपने आप को सेल्फ सेंसर करता है।
कभी कभी मुझे लगता है मीडिया मीडिया पे कोई मेरे केस के लिए क्यों दबाव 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 आएगा मीडिया पे? दूसरे सारे मीडिया कवर कर रहे थे।
तो क्या लगता है कि वो उनके लिए सुविधाजनक नहीं था? It was not comfortable for them to cover Me Too case and Priya Ramani case.
शायद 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 या Yeah, no, many people don't, many people still don't believe in the Me Too movement or the importance of the Me Too movement. I don't know. Court में भी um, जब गजाला अपनी टेस्टिमनी दे रही थी तो दूसरे साइड के लॉयर्स हंस रहे थे और lady lawyers many of them young women. वो तो मेरे केस का सबसे बुरा दिन था मेरे लिए जब ये हुआ।
जी, और थोड़ा सा ये बताइए दर्शकों को भी पता चले कि जो MeToo मूवमेंट है इसे आप कैसे देखती हैं, इसकी शक्ति को, और जब से कम से कम आपने केस शुरू किया तब से लेके आज तक के इसके सफर को।
सो, आप MeToo हैशटैग ट्विटर पे जाके MeToo हैशटैग पे क्लिक करेंगी तो आप देखेंगी कि इंडिया में भी समझो कुछ नहीं हो रहा है तो ग्रीस में हो रहा है, चाइना में कुछ हो रहा है। अभी भी औरतें across the world are fighting this battle. और in the second second edition of Me Too और the new version of Me Too, शायद वो मोर इंक्लूसिव हो जाए। शायद we look at more working class women, we include working class women, we look at women in factories, we look at tribal women, we look at women on the fields, farmers. We will have to figure out that how, how we are going to do that.
आगे आप कैसे देखती हैं कि ये जो जजमेंट आया है, how it will have a impact on you, your well-wishers and in general the media and the society, how you see? क्योंकि ये तो हमें लाइट या मशाल की तरह दिख रहा है, बहुत अंधेरा है इस समय।
Yeah, exactly. So the immediate impact is that it gives people hope. It restores faith in the judiciary. And uh, what the long-term impact is and how this case will be used in other, um, in other cases and how this case law will be quoted, we'll have to just see. But uh, I, I think it's it'll de- it's definitely on the uh, timeline, somewhere on the timeline of Indian women's struggle against uh, sexual violence in this country.
Thanks a lot.
No, thanks, thanks, Masha.
Thank you.